Hello friends, welcome back to my channel All Things Gardening ये fig यानि की अंजीर का फ्रूट है जिसका एक छोटा सा प्लांट मेरे टेरेस पे है ये प्लांट एक ग्रो बैग में 15 बाइ 12 के ग्रो बैग में मेरे टेरेस में है ये करीब डेड़ दो साल पुराना प्लांट है इसमें फ्रो आउट येर फ्रूटिंग होती रहती है समर है, विंटर है, रेनी सीजन है, स्प्रिंग है, कोई भी सीजन इसमें फ्रूट हमेशा रहते हैं मुझे इस प्लांट के बारे में लगाने से पहले ज़ादा मालूम नहीं था लेकिन लगाने के बाद मैंने देखा कि इसमें throw out year fruiting होती रहती है कभी जादा कभी कम और ये बहुत बड़ा plant नहीं है आप देखिए इसमें ये main branch है इसकी और इसकी अलावा इसकी एक branch और नीचे से develop हो रही है आपको दिख रही है ये नीचे दूसरी branch भी उसमें भी fruit आ रहे है इसमें बहुत branches नहीं आई मैंने इसकी main branch को cut किया था लेकिन उसमें भी बहुत सारे branches develop नहीं हुई इसका fruit जो है ripe होने के बाद आप देखिए इसका color इतना dark हो जाता है लेकिन ये इतना sweet होता है कि ripe अगर ये पेड़ पे हो गया तो इसमें इस तरह से चीटियां इसमें चली जाती है और ये देखे कितना juicy ये plant है और ये fiber rich होता है ये fruit फिक जो है एक warm climate का plant है तो इसको ट्रापिकल या warm climate में बहुत easily लगाया जा सकता है इसको well draining soil चाहिए नहीं तो इसमें roots में problem start हो सकती है अगर water hold करेगी soil तो well draining soil बनाने के लिए इसमें थोड़ा कोकोपीट और थोड़ा sand इसमें mix करना चाहिए और इसको suny location में रखना पड़ता है जिससे कि इसकी fruiting हो और fruit तयार भी हो जाए इसके अलावा चीटियों से बचाने के लिए इसकी soil में उपर से थोड़ी सी राख spread कर दी जाए तो चीटियों से plant को बचाया जा सकता है चीटियों इसकी soil में अंदर root के पास भी अपना nest बना लेती है बस इसको watering त्यान से करना चाहिए और इसकी soil well draining होनी चाहिए इसकी अलावा इसको बहुत ज़्यादा देख भाल की जरूरत नहीं है इसका fig का या अंजीर का propagation cutting से भी किया जा सकता है मैंने तो ये nursery से plant buy किया था और ये grafted plant ही खरीदना चाहिए मेरा plant grafted है अगर grafted नहीं होगा तो fruiting बहुत लेट होगी या पता नहीं होगी भी या नहीं इसलिए grafted plant ही लगाना चाहिए अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो इसे like, subscribe और share कर लीजे happy gardening